बिना आलू को बॉईल करे आज हम बनाएंगे aloo tikki स्टफिंग वाली। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Faiz Ansari Nisha rasoi। आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है, दिल से स्वागत करती हूँ सभी यूट्यूब फैमिली का। आज हम बनाएंगे aloo tikki chat. तो इसके लिए अगर आपको मेरी वीडियो देख पसंद आ जाए तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी याद से SUBSCRIBE कर लेना, बेल आइकन का बटन ज़रूर याद से ऑन कर लेना, आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। चलते हैं रसोई के अंदर, देख लेते हैं कैसे बनते हैं aloo tikki chat, वो भी बिना बॉईल करे। तो यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का ले लिया है आलू, तो लगभग यही आलू 300 ग्राम के करीब का है। तो बड़े साइज़ का आलू है। यहाँ पर हम सीधा इसे पानी के अंदर ही कद्दूकस कर लेंगे। तो बाहर करेंगे तो ये लाल कलर का हो जाएगा और काला सा पड़ जाता है, तो वो बिल्कुल अच्छा नहीं होगा उसका कलर। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, नॉर्मली मैंने पानी ले लिया है रूम टेम्परेचर का और इसको कद्दूकस कर लेंगे। तो यहाँ पर आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से बना सकते हैं, लेकिन आज ज़िद थी, नाफिया फ़िज़ा दोनों ही ज़िद कर रही थी कुछ चटपटा बना कर दो, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इनको aloo tikki chat ही बना दूँ। तो मैंने सोचा आलू को बिना बॉईल करे बनाने वाली हूँ आज मैं aloo tikki chat, तो मैंने सोचा वीडियो क्यों ना शूट कर लूँ। अब इसे 2 से 3 बार हमने इसे वॉश कर लिया है, आलू को अच्छे से धो लिया, इसका पानी सारा ड्राई कर दिया है। अब हमें क्या करना है, चलते हैं गैस की तरफ। आप सोचेंगे निशा अभी तो आपने मना करा था, बिल्कुल हमने मना करा था क्योंकि आलू को हमें बॉईल नहीं करना। तो देखिए यहाँ पानी के अंदर बॉईल आ गया, गैस को कर दिया मैंने बंद। सिर्फ पानी के अंदर बॉईल लेना है और 1 मिनट से हमें यहाँ पर ज़्यादा नहीं छोड़ना। तो, तो मैंने गैस को पहले ही बंद कर दिया था, बॉईल भी नहीं आने दिया था। अब हम क्या करेंगे, इसे फटाफट से निकाल लेते हैं पानी के अंदर से। सिर्फ हमें पानी के अंदर डालने हैं और फ़ौरन से इसे निकाल लेते हैं, यानी कि 1 मिनट के अंदर अंदर ये सारे काम हमें कर लेने हैं। अब एक रख लिया मैंने स्टीनर और उसके ऊपर रख लेंगे एक कॉटन का या फिर कोई भी कपड़ा ले सकते हैं, किचन टॉवल ले सकते हैं, और उसके अंदर सारा पानी इस तरह निकाल लेंगे। तो सिर्फ गर्म पानी में छोड़ा था हमने सिर्फ 1 मिनट अपने आलू को, और फ़ौरन से अब हम इसे निकाल लेंगे क्योंकि पानी हमारा ज़्यादा गर्म नहीं है, लेकिन फिर भी गर्म है, लेकिन हाथ जल जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इसका सारा पानी ड्राई कर देंगे निचोड़ कर। तो देखिए यहाँ पर मैंने सारा पानी आलू का ड्राई कर दिया है। अब ये आलू को मैंने इस तरह निकाल लिया है, अब इसे निकाल देंगे। इसका सारा पानी जो था बिल्कुल रिमूव हो चुका है। अब यहाँ पर बस हमें ऐसे ही चाहिए था। अब इसके अंदर हम कुछ सामान डालेंगे, कुछ इंग्रेडिएंट। तो यहाँ पर मैं 2 टेबल भर के डाल रही हूँ इसके अंदर कॉर्नफ्लोर। तो 2 टेबल भर के डालने कॉर्नफ्लोर। आप चाहें तो यहाँ पर चावल का आटा भी डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ। आप यहाँ पर डाल देंगे 1/4 टी स्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से रख सकते हैं, कम ज़्यादा। थोड़ा सा हरे धनिया के पत्ते गार्निश डाल देंगे, थोड़ा सा लुक भी अच्छा लगेगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो यहाँ पर डाल देंगे थोड़ा सा भुना कुटा ज़ीरा। तो यहाँ मैं भुना कुटा ज़ीरा ले रही हूँ, थोड़ा सा यहाँ पर ले रही हूँ मैं। साथ ही इसके अंदर हींग भी डाल देंगे, 2 से 3 पिंच मैंने हींग भी ऐड कर दी इसके अंदर। अब अच्छे से इसे कर लेंगे मिक्स। तो यहाँ पर अच्छे से हमें इसे मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद अब इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया आलू को हम टिक्की बनाने वाले हैं स्टफिंग वाली। आप सोचेंगे निशा स्टफिंग के लिए क्या चाहिए होगा, तो यहाँ पे मैंने बॉईल हुए मटर ले लिए हैं, थोड़ा सा पनीर ले लिया है और यहाँ पर किशमिश भी ले ली। इसमें डाल देंगे 2 से 3 पिंच नमक, तो नमक डाल देंगे थोड़ा सा, यहाँ पर मैं चाट मसाले का यूज़ कर रही हूँ। बस यहाँ पर अब ज़्यादा कुछ नहीं डालना है इसके अंदर, बस आप हरा धनिया मिला देंगे थोड़ी खुशबू के लिए। तो यहाँ पर मिर्च वगैरह कुछ नहीं डालेंगे क्योंकि यहाँ पर जो हम बना रहे हैं चाट हम बाद में बनाएंगे, क्योंकि अभी तो हम क्रिस्पी टिक्की बनाने वाले हैं, वो भी स्टफिंग वाली। तो पनीर और मैंने यहाँ पर मटर लिया है, आप चाहें तो जो आपके घर में सब्जी अवेलेबल हो, जो आपके बच्चों को पसंद आप वो ले सकते हैं, या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब अच्छे से मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, फिर से वही वाला बॉल उठाएंगे अपने आलू वाला। अब हाथ के ऊपर हमें किस तरह लेना है, फोक को अपने साइड में रख देंगे। अब अच्छे से फिर से इसे हाथ से मिक्स कर लेंगे, जो थोड़ा बहुत रह गया वो मैंने हाथ से मिक्स कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने अच्छे से इसे मिक्स कर लिया। इसको बिल्कुल इस तरह अपने हाथ हथेली की मदद से इस तरह फैला लेंगे और स्टफिंग इसके अंदर भर देंगे। तो कम से कम दो टेबल भर के भर देंगे स्टफिंग। यहाँ पर मेरी दो से या तीन ही मेरे बन पाएंगी, ज़्यादा नहीं बना रही हूँ क्योंकि मैंने बड़े साइज़ का एक आलू लिया था। और इसी के ऊपर हम इस तरह इसको स्प्रेड कर देंगे, बिल्कुल एकदम सेंटर में लाएंगे और सेंटर में ला के इसको बंद कर देंगे साइडों से। तो स्टफिंग जो हमारे बीच में रहेगी वो साइडों से हम कवर कर देंगे। थोड़ा बहुत आपको आपके हाथ पे लगे तो आप यहाँ पानी का हाथ लगा सकते हैं, लेकिन ये आपको बिल्कुल नहीं लगेगा क्योंकि ये थोड़ा स्टफिंग हमारी थोड़ी गीली गीली सी है। अब हमारी एक टिक्की बनकर तैयार हो चुकी है, वो भी स्टफिंग वाली। तो ये झटपट बन जाती है माशाल्लाह, इसे बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। तो ऐसे ही हमें दूसरी भी मैं आपको बना कर दिखा रही हूँ। फिर से इस तरह फैलाएंगे और इसके अंदर स्टफिंग भरेंगे और स्टफिंग भरने के बाद फिर से हम वही करेंगे, इस तरह लेंगे और वापस से इसके ऊपर रख देंगे ये, और साइडें दबाएंगे हम, बीच में से नहीं दबाएंगे क्योंकि बीच में से हम बिल्कुल नहीं दबाएंगे क्योंकि स्टफिंग है हमारी। सिर्फ साइडों से हम इसके पूरे को कवर कर देंगे ताकि जो हमारी स्टफिंग है बाहर नहीं निकले। और इस बात की टेंशन आप बिल्कुल ना लें कि स्टफिंग बाहर आएगी, बिल्कुल नहीं आएगी। अब इस तरह ही हम यहाँ पे तीनों तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने तीनों बना ली क्योंकि मेरी तीन बनी है। अब यहाँ पर मैंने रख लिया है एक तवा, उसके ऊपर डाल दिया है कुकिंग ऑयल। अब गैस का फ्लेम यहाँ पे हम लो टू मीडियम रखेंगे, हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं करेंगे। यहाँ पे हम शेलो फ्राई करेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे डीप फ्राई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं शेलो फ्राई कर रही हूँ। अब लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको प्यारा सा कलर आने तक, गोल्डन सुनहरा होने तक सेक लेंगे। अगर आपने गैस का फ्लेम थोड़ा सा भी यहाँ पे हाई कर दिया तो उसमें क्या होगा, हमारा जो कलर है ना ऊपर से चेंज हो जाएगा और अंदर से जो हमारी टिक्की वो बिल्कुल नहीं सिक पाएगी। तो अलटते पलटते हम इसे सेक लेंगे और प्यारा सा कलर आने तक। तो देखिए जैसे हमारी साइडें चेंज कर देंगे, अगर हमारे लगेगा हमारी टिक्की एक साइड से सिक गई है तो इसको हम फ़ौरन से चेंज कर देंगे। लेकिन मैं आपको फिर से बता दूं, गैस का फ्लेम यहाँ पर अभी भी आपको लो टू मीडियम रखना है। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हमें अपनी टिक्कियों को सेक लेना है। तो देखिए कितना प्यारा सा कलर आ चुका है। यहाँ पर कम से कम पंद्रह से बीस मिनट लग सकते हैं आपको लो टू मीडियम फ्लेम पर सेकने पे। और आपने ज़रा सी भी जल्दबाजी करी तो ऊपर से कलर आपका सिक जाएगा और अंदर से टिक्की हमारी कच्ची रह जाएगी। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, बस लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे सेक लेंगे। दस से पंद्रह मिनट लगते हैं, अब इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट मेरी तीनों टिक्कियाँ सीख चुकी हैं। आप इसको ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं।
तो माशाल्लाह देख सकते हैं इसका कितना प्यारा सा कलर आया है। आप इसे केचप के साथ खा सकते हैं, बच्चे के टिफ़िन में भी डाल सकते हैं, माशाल्लाह इसे सफ़र में भी ले जा सकते हैं। तो आप इसे कैसे इंजॉय कर सकते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो देखिए यहाँ पर आप इसे टमाटर केचप के साथ खाएँ, बच्चों के टिफ़िन में डालें। अब मैं आपको इसको तोड़ के भी दिखा दूँ, तोड़ने से पहले आपको इसकी आवाज़ सुना देती हूँ। तो देख सकते हैं माशाल्लाह इसकी आवाज़। अब देखते हैं इसकी स्टफिंग। मैं आपको इसकी स्टफिंग दिखा देती हूँ। बच्चों के लिए इतना टेस्टी हेल्दी है ये माशाल्लाह। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में ज़रूर डाल के दें, बच्चे खुश हो जाएंगे। लंच ले जाके लेकर जाएंगे लेकिन फिनिश करके ही लाएंगे, खाली ओनली आपको लंच बॉक्स देंगे वो भी धोने के लिए। तो तीनों टिक्कियों को हमने इस तरह कवर कर लिया है माशाल्लाह से। मैंने आपको तीनों तोड़ के दिखा दी, लेकिन अब मैं इसकी आपको चाट बनाकर दिखाती हूँ। बस दही, दही तो सभी के यहाँ होती है, बस दही डालेंगे थोड़ा सा, यहाँ पर मैं सौंठ डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने खट्टी मीठी सौंठ डाल दी है या ग्रीन चटनी डाल देंगे। इसे इंजॉय करेंगे, जैसे आपको अच्छा लगे आप इसे इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप चाट मसाला डाल दें, थोड़ा सा नमक डाल दें, यहाँ पर थोड़ा भुना कुटा ज़ीरा डालकर आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। जैसे आपके बच्चों को पसंद हो आप इसे वैसे यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा मैंने किशमिश और पनीर ऊपर से भी डाल दिया है बच्चों को और अच्छा लगने के लिए। तो ऐसी वीडियो देखने के लिए बने रहें, जुड़े रहें, निशा को फॉलो करें, सपोर्ट करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और दोस्तों में, रिश्तेदारों में मेरी वीडियो को शेयर करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और दुआओं में ज़रूर याद रखना। अल्लाह हाफिज़।